हेलो जी, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं गोविंद पटेल और आप देख रहे हैं Kheti ki Pathshala यूट्यूब चैनल। मैं आज आपको जो है एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में बताना चाहता हूं जिसका यूज़ अगर आप करते हैं तो आपकी फसल की जो है हाइट बढ़ेगी, उसके तने का विकास होगा। कंद वाली फसल में यूज़ करेंगे तो उसकी कंद बढ़ेगी, गन्ने वाली क्रॉप में यूज़ करते हैं तो गन्ने की हाइट और उसकी मोटाई बढ़ेगी। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ gibberellic acid के बारे में। ये जो gibberellic acid है मैं एग्रोस्टार ऐप के माध्यम से मंगाया हूँ और ये gibberellic acid आया है मेरे घर में। ये जो स्टेलर नाम से gibberellic acid है इसको मैं एग्रोस्टार ऐप के माध्यम से मंगाया हूँ। स्टेलर में जो है gibberellic acid zero point zero zero one percent L है। gibberellic acid का काम रहता है कि हमारी जो फसल रहती है उसमें उसके जो सेल्स होते हैं, सेल्स को मल्टीप्लाई करना। gibberellic acid का उपयोग जो है आप लगभग हर फसल में कर सकते हैं। खासकर इसका उपयोग जो है मतलब फूल फल आने की अवस्था में करते हैं, जैसे कि फूल से फल आने की अवस्था में करते हैं, फल की जो है साइज बढ़ती है, फल में चमक बढ़ता है। लेकिन कुछ ऐसे क्रॉप होते हैं जिसमें फूल फल नहीं आते हैं, जैसे कि ये प्याज हो गया। तो प्याज वाली क्रॉप में अगर मैं इसका इस्तेमाल करता हूँ तो प्याज की हाइट बढ़ेगी, उसके जो है तने बढ़ेंगे और कंद की आकार बढ़ेगी। gibberellic acid जो होती है, gibberellic acid का उपयोग आप लगभग हर फसल में कर सकते हैं। और gibberellic acid जो है ये एक हार्मोन्स होता है, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर बोलते हैं। इसका काम रहता है कि प्लांट को मतलब ग्रो करना, मतलब प्लांट को बढ़ाना। तो gibberellic acid का उपयोग जो है फिलहाल तो मैं अभी ये जो प्याज की क्रॉप में अभी करने वाला हूँ, उसके बाद जितना बच जाएगा मैं अभी मेरे जो धान का क्रॉप लगा हुआ है मैं धान की क्रॉप में करने वाला हूँ। gibberellic acid का उपयोग जो है आप हर फसल में कर सकते हैं, खासकर अगर आप इमारती लकड़ी में यूज़ करते हैं, जैसे कि सागौन का जैसे पेड़ होता है, सागौन के पेड़ में अगर आप gibberellic acid डालते हैं तो उसके जो सार होता है, लकड़ी का जो सार होता है, सार में सार बढ़ता है। इसके साथ साथ जो है gibberellic acid के खासकर हाइब्रिड धान की बात करता हूँ मैं, तो हाइब्रिड धान अगर हम लोग जैसे कि हम लोग हाइब्रिड धान बनाते हैं तो वहाँ पे कंपनियाँ हमको रिकमेंड करती है कि जब बाली निकलती है उस अवस्था में आपको जो है gibberellic acid का स्प्रे करना है, इससे जो है एक समान बालियाँ निकलती हैं। तो आप सोच सकते हैं gibberellic acid जो एक हार्मोन है कितना ज़्यादा असरदार होता है। तो इसका अगर आप आपकी फसल में स्प्रे करते हैं तो एक साथ जो है उसमें फ्लावर भी आते हैं। इसका उपयोग फ्लावर वाली प्रो खासकर जैसे कि मैं बात करूं तो अपना जो बैंगन होता है, मिर्च होता है, जहां पर आपको क्वालिटी चाहिए रहती है और फल के आकार भी काफ़ी बड़े चाहिए रहता है, तो उस अवस्था में जो है आपको फूल से फल बनने की जो अवस्था होती है, छोटी छोटी जो फल बनती है, उस अवस्था में आपका इसका इस्तेमाल करना है। एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि अगर आप एग्रोस्टार ऐप के माध्यम से आप कोई भी प्रोडक्ट को ऑर्डर करते हैं तो ये जो रेफरल कोड आप देख रहे हैं, ये रेफरल कोड का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपको भारी छूट मिलने वाली है। हर ऑर्डर पे ये रेफरल कोड का आप इस्तेमाल करिए, आपको जो है काफ़ी ज़्यादा छूट एग्रोस्टार ऐप के माध्यम से मिलने वाली है। फिलहाल तो मैंने ऑर्डर किया है ये जो स्टेलर gibberellic acid का, इसका मैं स्प्रे करने वाला हूँ मेरे प्याज की क्रॉप में। फिर मैं आपको बताऊँगा बाद में कि इसमें कितना जो है इफेक्ट पड़ा।
तो चलिए फ़िलहाल मैं इसका स्प्रे करता हूँ और आप भी आपकी क्रॉप की हाइट या फिर साइज़ बढ़ाना है, कुछ ऐसे क्रॉप है जिसके हाइट नहीं बढ़ रहे हैं तो आपको gibberellic acid का इस्तेमाल करना चाहिए। और gibberellic acid का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो निश्चित तौर पे जो है आपकी क्रॉप की हाइट जो है काफ़ी अच्छे से बढ़ेगी, फल का आकार भी बढ़ेगा, क्योंकि इसका काम रहता है कि सेल को मल्टीप्लाई करना। तो छोटा फल है उसका आकार बड़ा कर देगा, तना जिसका छोटा है तो आप आपने देखेंगे पौधे एकदम कमज़ोर दिखाई देता है, किसी किसी का प्याज का भी पौधे एकदम कमज़ोर दिखाई देता है। तो ऐसी अवस्था में आपको gibberellic acid का इस्तेमाल करना चाहिए। तो फिलहाल मैं इसका अभी करता हूँ gibberellic acid का इस्तेमाल और कुछ दिन बाद मैं आपको बताऊंगा कि क्या अंतर आया। तो फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। इससे संबंधित कुछ भी सवाल या सुझाव होता है तो प्लीज़ आप नीचे में कमेंट करें या फिर आप गूगल भी कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो हर बार की तरह लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। तो फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।